नमस्कार, मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे Bihar में economic corridor के बारे में। Bihar में पिछले कुछ सालों में सड़कों को लेकर सबसे ज़्यादा काम हुआ है। गांव से लेकर शहरों तक में सड़कों में सुधार देखने को मिल रही है। पिछले कुछ सालों में गांव से मेन रोड तक जुड़ने वाली सड़कों की भी स्थिति में सुधार हुआ है। इन सड़कों के साथ साथ Bihar में एक्सप्रेसवे और हाईवे का भी निर्माण कार्य किया जा रहा है। कई एक्सप्रेसवे और हाईवे पर कार्य शुरू भी हो गया है, कई अभी पाइपलाइन में है। इन सब के बीच में एक खबर सामने आ रही है जिसमें यह बताया जा रहा है कि Bihar में दो economic corridor का निर्माण बहुत ही जल्द होने वाला है। पहला कॉरिडोर वाराणसी औरंगाबाद से Chordaha तक के लिए होगी, जिसकी लंबाई एक सौ सैंतीस किलोमीटर Bihar में है। वहीं दूसरा कॉरिडोर पटना से बख्तियारपुर से रांची के ओरमांझी तक के लिए होगा, जिसकी लंबाई Bihar में एक सौ पैंतीस किलोमीटर होगी। इसके साथ साथ पटना से कन्हौली रामनगर सहित तीन सड़कों का करीब तीन सौ ग्यारह किलोमीटर लंबाई में अगले साल निर्माण कार्य होना है। इन दोनों कॉरिडोरों के बन जाने के बाद से Bihar में औद्योगिक क्षेत्र में आसानी से लोग जुड़ सकेंगे और उद्योग को बढ़ावा मिलेगा। बताया जा रहा है कि इस कॉरिडोर से प्रदेश में रोजगार के साधनों में बढ़ोतरी देखने को मिलने वाली है। सड़कें बेहतर होगी तो उद्योग में बढ़ावा अपने आप होगा। पिछले दिनों केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने भी कहा था कि उद्योग को बढ़ावा देने के लिए पहली ही शर्त यही है कि आपके यहाँ की सड़कें बेहतर होनी चाहिए, जो कि Bihar में पिछले कुछ सालों में बेहतर हुई है। यह जो है अब पटरियों पर भी देखने लगा है। इसके साथ साथ पटना रिंग रोड जो कि कन्हौली से रामनगर तक के लिए जाएगी, इसकी भी शुरुआत अगले साल यानी कि पूरी तरह से जो है बनकर यह अगले साल तैयार हो जाएगी और उम्मीद की जा रही है कि अगले साल इस पे आम लोग आसानी से आ जा सकेंगे। बता दें कि कन्हौली से रामनगर की दूरी उनचालीस किलोमीटर की होगी। बता दें कि इस पूरी परियोजना को सात अलग अलग हिस्सों में बांटकर बनाया जाना है, जिसका पहला हिस्सा कन्हौली से रामनगर है। यह रिंग रोड बिहटा के पास स्थित कन्हौली से शुरू होकर सदीसोपुर, नौबतपुर, डुमरी होते हुए पटना मसौढ़ी के रास्ते लखना के पास रामनगर नेशनल हाईवे अठहत्तर में जाकर मिल जाएगी। बताया जा रहा है कि इस पूरी परियोजना को बनाने में कुल पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए खर्च होने की बात कही जा रही है। अगर हम पहले economic corridor की बात कर लें तो यह वाराणसी से शुरू होकर Bihar में औरंगाबाद के रास्ते Chordaha तक जाएगी। इस कॉरिडोर के निर्माण में करीब पाँच हज़ार करोड़ रुपए खर्च होने की बात कही गई है। वहीं अगर हम इसके कुल लंबाई देखें तो दो सौ बासठ किलोमीटर है। आपको बता दें कि यह औद्योगिक कॉरिडोर वाराणसी से शुरू होकर Bihar के रास्ते झारखंड के धनबाद तक जाएगी, जिससे कि Bihar में उद्योग के नए रास्ते खुलेंगे, लोगों को रोजगार मिलेगा। इस कॉरिडोर का एक बड़ा हिस्सा Bihar से गुजर रहा है, जिसकी लंबाई एक सौ पैंतीस किलोमीटर है, जबकि उत्तर प्रदेश में यह संतावन किलोमीटर गुजरेगी। इस कॉरिडोर को लेकर यह भी बताया जा रहा है कि इसके एक सौ बानवे किलोमीटर की लंबाई पर वर्तमान में काम चल रहा है, जिसे अगले साल शुरू होने की संभावना जताई जा रही है। बाकी बचे सत्तर किलोमीटर पर काम निर्धारित कर दिया गया है। ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि बाकी बचे हुए रोड जो कि इस कॉरिडोर के तहत इसके हिस्से होंगे वो दो हज़ार चौबीस तक पूरी तरह से पूर्ण रूप से बनकर तैयार हो जाएंगे। वहीं अगर हम दूसरे कॉरिडोर की बात करें तो दूसरा कॉरिडोर पटना के बख्तियारपुर से शुरू होकर रांची के ओरमांझी तक जाएगी, जिसकी लंबाई दो सौ अस्सी किलोमीटर है। बता दें कि इस कॉरिडोर के बनने में करीब सात हज़ार करोड़ रुपए खर्च होने की बात कही जा रही है। बताया तो ये भी जा रहा है कि इस कॉरिडोर का एक सौ सोलह किलोमीटर का हिस्सा बनकर तैयार हो गया है। ऐसे में यह कहा उम्मीद की जा रही है कि दो हज़ार चौबीस तक यह कॉरिडोर आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। तो Bihar में जिस तरह से सड़कों को लेकर काम हुआ है, ऐसे में Bihar सरकार भी अपने कार्यक्रमों में अपनी पीठ थपथपाते हुए यह कहती है कि आप जो है जिला मुख्यालय से राजधानी पाँच घंटे में आ सकते हैं। और एक दूसरा तर्क ये भी दिया जाता है कि आप पूरे दिन अगर आपको कोई काम है तो वो करके आप दिन भर में अपने घर लौट सकते हैं। इसके पीछे मात्र यही तर्क है कि Bihar की सड़कें अच्छी हुई है, Bihar में सड़कों का जाल बिछा है। केंद्रीय मंत्री अगर हम नितिन गडकरी की बात कर लें तो Bihar में वो कई परियोजनाओं का जिक्र करते हैं और साथ ही साथ ये भी कहते हैं कि दो हज़ार चौबीस के आसपास Bihar की सड़कें जो होगी वो अमेरिका के तर्ज पे होगी, अमेरिका की तरह होगी। उनके पीछे भी यही है तर्क है कि जिस तरह से Bihar में नेशनल हाईवे, एक्सप्रेसवे और फोर लेन जैसी सड़कों का निर्माण किया जा रहा है, उससे यह उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में Bihar में उद्योग धंधों में बढ़ोतरी होगी, सड़कें बेहतर होगी तो उद्योग धंधे बनेंगे ही बनेंगे। तो ऐसे में ये थी Bihar में सड़कों से लेकर जुड़ी हुई खबर। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।